Hello everyone, welcome to NCERT Wallah. My name is Danish Zafar. आज हम आपके साथ बात करने वाले हैं लेक्चर पे, जो लेक्चर बेस्ड है HOMONYMS, idioms and phrases पे। मैं बार-बार आपके कमेंट्स में देख रहा था, सर वोकैब करा दो, वोकैब करा दो। पहले मैंने आपको रूट वर्ड्स कराए, सिनोनिम एंटोनिम्स भी कराए हैं। ये एक और क्लास है वोकैब की जहां पे आपको कंफ्यूजिंग वर्ड्स मैं कराने वाला हूँ। ये जो HOMONYMS होते हैं ना, ये वो वाले वर्ड्स होते हैं जो देखने में सुनने में एक जैसे लगते हैं, इनकी स्पेलिंग थोड़ी सी चेंज होती है और उसका मीनिंग पूरा बदल जाता है। जैसे एक्सेप्ट, एक्सेप्ट है ना, ये दो, दो अलग अलग तरह के एक्सेप्ट होते हैं। अडॉप्ट, एडिप्ट है ना, या फिर, अ, और भी बियर है ना, एक वो वाली बियर होती है, एक भालू वाला बियर होता है, बहुत सारे। तो द, इट्स वेरी सिंपल, हमारे पास बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। आज हम करने वाले हैं HOMONYMS पे। इसके बाद हम करेंगे idioms and phrases जो आते ही हैं हर साल आपके एग्जाम में, तो idiom phrases भी मैं आपको यहाँ पे लर्न कराने की कोशिश करूंगा। क्विक रिवीजन हो जाएगा आपका, जो भी आपने आज से पहले अगर कुछ idiom phrases पढ़े होंगे, क्योंकि ये बहुत ही कॉमन है और वो हैं जो लगातार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं। ठीक है दोस्त, अब हम बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की। अच्छा, ये लास्ट क्लास में ना, ये लास्ट क्लास के Corrigendum है। Corrigendum का मतलब होता है एरर टू बी करेक्टेड, है ना। कुछ आंसर्स थे जो मैंने एक्सप्लेन तो ठीक किए थे, पर उसके आंसर मैंने गलत ठीक कर दिए, तो उसको मैं ठीक कर रहा हूं। मैंने आपको बताया था कि गॉट के साथ अगर कोई पर्सन आ गया है तो टू लगा के फर्स्ट फॉर्म आएगी। ये बात मैंने आपको बताई थी, आपको समझ भी आ गई थी, पर आंसर हमने गलती से अरेंज कर दिया था, जो कि गलत है, क्योंकि वेडिंग प्लानर पर्सन है तो टू लगा के फर्स्ट फॉर्म। ये लास्ट क्लास का है, याद रखिए। जिन्होंने लास्ट क्लास नहीं देखी है देख लीजिएगा, 50 क्वेश्चन हैं उसमें और बहुत ही गहराई वाले जबरदस्त क्वेश्चन हैं, तो वो जरूर देख लीजिएगा। इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, ये भी Corrigendum है। हर फ्रेंड्स अंकल्स नेबर, उसके फ्रेंड के अंकल का नेबर, तो क्या हो जाएगा? नेबर किसके? उसके फ्रेंड के अंकल का। ये वाला हुआ ना सिंपल। ये कौन है? नेबर किसका? फ्रेंड के अंकल का, फ्रेंड्स अंकल नेबर, तो neighbour of her uncle's friend, C should be the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये वाला भी मैंने आपको बताया था, बिल्कुल सही एक्सप्लेन किया था। इस पे मैंने आपको लिटिल और आ लिटिल के बीच का डिफरेंस बताया था। मैंने बताया था कि आ लिटिल का मतलब होता है सम, तो भाई मेरे जब आ लिटिल का मतलब सम होता है, सम होता है तो यहाँ पे आ लिटिल आ जाएगा। सो नॉट आ लिटिल नहीं बोलेंगे, क्योंकि नॉट भी बोल रहे हो और आ लिटिल भी बोल रहे हो, तो उसका मतलब होगा नहीं था कुछ, नहीं थी, नहीं थी कुछ नॉलेज, ये थोड़ी बोलना चाह रहे हो, तो नॉट हट जाएगा और ये आ लिटिल हो जाएगा, आ लिटिल, आ लिटिल, बस सिंपल। नहीं तो ये रिडंडेंसी हो जाएगा, सुपरफ्लुअस हो जाएगा, नॉट और लिटिल साथ में नहीं आएंगे। It should be a little, answer is A.
अच्छा, ये वाला क्वेश्चन बिल्कुल सही एक्सप्लेन किया और इसका आंसर मैंने ए लगा दिया। मैंने आपको बताया था भाई शुड का मतलब कभी-कभी इफ भी होता है, है ना, तो आप शुड की जगह इफ और इफ की जगह शुड लिख सकते हैं, कोई भी गलती नहीं है, इसलिए इस सेंटेंस में नो एरर जाएगा डी। इन क्वेश्चंस को बेहतर समझने के लिए एक्सप्लेनेशन बिल्कुल सही और डिटेल में दिया गया है, लास्ट क्लास में जरूर देख लीजिएगा अगर नहीं देखी है। अब हम बात करेंगे आज की क्लास और आज के क्वेश्चंस पे। तो पहला क्वेश्चन है, everyone was present at the ceremony dash the family of mister Sharma. ठीक है, तो सब थे एक्सेप्ट एक को छोड़ के। तो एक्सेप्ट का मतलब होता है क्या, एक को छोड़ के। तो जगह E X C E P T, except. Except का मतलब क्या होता है, छोड़ के, जिसके बाद एक्सेप्शन से बना एक्सेप्ट। और ये एक्सपेक्ट का क्या मतलब होता है, एक्सपेक्ट का मतलब होता है होप करना, उम्मीद रखना। जैसे मैंने कहा I expect you to score good marks, मतलब I hope that you would score good marks. Suspect का मतलब आप सब जानते हैं डाउट होता है, डाउट। ये आप नोट्स बनाते रहेंगे, लिखते रहेंगे, डाउट। और एक्सेप्ट का क्या मतलब होता है भाई, किसी चीज को स्वीकार करना। जैसे आई एक्सेप्ट योर प्रपोजल, ठीक है, I accept the challenge. Accept मतलब स्वीकार करना, अग्री करना। सो आंसर इज सी। आसान आसान क्वेश्चन है, फटाफट हो जाएंगे, पर इन पे क्वेश्चन आता है और बहुत सारे बच्चे गलत भी कर देते हैं। ठीक है, तो जैसे ही मैं क्वेश्चन पे जा रहा हूँ ना, आप एकदम वीडियो को पॉज कर देंगे और पहले अपना आंसर लगाएंगे और फिर मेरे आंसर से उसे वेरीफाई करेंगे, है ना। This is how you are going to learn. My friend is dash at playing chess. तो एडिप्ट हो जाएगा। एडिप्ट का मतलब क्या होता है मेरे बच्चे, स्किलफुल, स्किलफुल, एडिप्ट, है ना। तो अच्छा, एडॉप्ट का क्या मतलब होता है, गोद ले लेना किसी को, है ना। एडॉप्ट का मतलब क्या होता है, अपनाना, स्वीकार करना, गोद ले लेना किसी को, मीन्स टू मेक पेट या फिर डोमेस्टिकेट कर लेना किसी को, है ना, अडॉप्ट कर लेना। अच्छा, अडेप्ट का मतलब क्या होता है, अडेप्ट का मतलब होता है चेंज कर लेना। जैसे I adapt my habits according to the environment. जब मुझे लगा पोल्यूशन बढ़ गया है या, अ, बहुत गर्मी बढ़ रही है, तो मैंने, म, जो भी मैं, म, मतलब ऐसी चीज़ें खाता हूँ जो गर्म है, जैसे ड्राई फ्रूट्स, मीट, ये सब मैंने कम किया, क्योंकि I adapt my habit, I change my habit. Adapt is change. Adaptive, someone who can change, कहते हैं ना ये बहुत अडेप्टिव है, ये चेंज कर सकता है, इसे कहीं भी भेज दो ये सर्वाइव कर जाएगा। तो ऐसे लोग अडेप्टिव होते हैं जो ओपन टू चेंज होते हैं, आसानी से चेंज हो जाते हैं। So answer is B, adapt, skillful. Next question, the absconded business businessman dash the police. Absconded का मतलब क्या है, भागा हुआ, भगौड़ा, फ्यूजिटिव, गायब है जो, है ना, जिसका पता नहीं है, एब्सकॉन्डेड है, गायब है। तो दी एब्सकॉन्डेड बिजनेसमैन ने क्या किया, dash the police, eluded. Eluded का मतलब क्या होता है, एस्केप कर देना, बेवकूफ बनाना, भाग जाना, बच के निकल जाना, escape the police. Adored, adored का मतलब क्या होता है, एडोर मीन्स लव, है ना। एडोरेबल, एडोरेबल आपने सुना होगा, एडोरेबल है, डॉग्स आर एडोरेबल, है ना। एडोरेबल इज बेसिकली मतलब शोइंग लव और lovely, adorable, lovable. Allured is attractive. So alluded is allured is attracted, किसी की तरफ मोहित होना। और allude, A double L U D, allude का मतलब होता है इशारा करना, जैसे किसी को आंख मारना, है ना, या फिर ऐसे करना, या को बोलना आ गई आ गई तेरी वाली आ गई, या वॉट एवर, जैसे भी तुम करते हो अपने क्लासरूम में कहीं भी, तो दैट इज कॉल्ड क्या, एल्यूड, इशारा करना, means to give hint. So the answer for this one is again B. Next question. There are a lot of dash method to solve the question, but the one I taught was, but the one I taught you is the best. So there are a lot of dash methods. तो कैसे methods? Alternative. Alternative का क्या मतलब होता है? Substitute. और ऑल्टरनेट का क्या मतलब होता है? एक छोड़ के। फॉर एग्जाम्पल मान लो मेरी क्लास तुम्हारे साथ मंडे होती है, ट्यूसडे नहीं होती, वेंसडे होती है, थर्सडे नहीं होती, फिर फ्राइडे होती है। तो मेरी क्लास कैसे होती है? एक दिन छोड़ के होती है, मतलब ऑल्टरनेट डेज पे। ऑल्टरनेट का क्या मतलब होता है? बाय स्किपिंग वन, एक छोड़कर, ठीक है। और ऑल्टरिंग, भाई तुम जीन्स लेते हो, जैसे लड़कियां क्या करती हैं, कपड़े लेके आती हैं, फिर उनकी फिटिंग नहीं आती है तो उसे क्या कराती हैं, ऑल्टरेशन कराती हैं। ऑल्टरेशन का मतलब क्या होता है? चेंज कराती हैं। ऑल्टर का मतलब क्या होता है? टू चेंज अकॉर्डिंगली। तो ये रूम के लिए, कपड़ों के लिए, बेसिकली बेजान चीज़ों के लिए यूज होता है, है ना। ऑल्टर और क्या, ऑल्टरिंग, है ना। अच्छा, ऑल्टरेंट्स क्या होता है? ऑल्टरेंट्स भी इसी के लिए यूज होता है, इसका मतलब भी ये होता है। ऑल्टरेंट्स का मतलब होता है विच कॉजेस चेंज, जिसकी वजह से चेंज करना पड़े। Alterants means that causes change. जैसे फॉर एग्जाम्पल तुमने जीन्स ले ली 32 वेस्ट, ठीक है, पर तुम्हारी वेस्ट हो गई 30, तुम बीमार हो गए, तो तुम्हें क्या हुआ, योर, uh, मतलब नाउ आप now what you have to do, you have to get it altered, तो तुम उसे चेंज करानी पड़ेगी, कटवाना पड़ेगी, सही कराना पड़ेगी, दैट इज कॉल्ड ऑल्टरिंग। और ऑल्टर, ऑल्टरनेट, ऑल्टरेंट्स क्या हो गए, जिसकी वजह से तुम्हें वो चेंज कराना पड़ा। तो it's very simple, answer is A. Question number 5, we had no dash to the internet. तो इंटरनेट पे क्या नहीं है, एक्सेस नहीं है, कहते हैं ना एक्सेस, पहुंच, अप्रोच, काम नहीं कर रहा तुम्हारा ये, है ना। और एक्सेस का मतलब क्या होता है, किसी चीज का ज्यादा होना, एडिशनल, कहते नहीं है excess of everything is dangerous, तो ये, ये वाला एक्सेस होता है। एसेसरी, आपने एसेसरीज नहीं सुनी है? एसेसरीज आप अपनी गाड़ी में एसेसरीज लिखवाते हैं, बाइक में एसेसरीज लगवाते हैं, है ना, मतलब कुछ भी एडिशनल चीजें, ठीक है।
एडिशनल थिंग्स, है ना, सजाने के लिए, कुछ भी करने के लिए। अच्छा, असेंशन का मतलब क्या होता है? असेंशन का मतलब होता है किसी राजा का, किसी मंत्री का कुर्सी पे चढ़ जाना या उसके हाथ में सत्ता आ जाना या उसको कुर्सी मिल जाना, है ना। तो असेंशन इज, क्या बोलते हैं उसे, आपका पदपोशी भी होती है ना, कि पद मिल जाना किसी को, है ना। तो ascension is to get the authority, authority मिल जाना या फिर थ्रोन मिल जाना, सत्ता मिल जाना। तो answer is going to be C, C is the correct answer. Next question, next question कहता है द मेडिसिन हैड एन डैश। तो साइड इफेक्ट सुना होगा तुमने, साइड इफेक्ट। तो साइड इफेक्ट के लिए एक वर्ड और होता है, है ना, एडवर्स इफेक्ट। एडवर्स का मतलब क्या होता है? एडवर्स का मतलब होता है अनफेवरेबल। अब इसमें आ गया एक इफेक्ट और एक आ गया अफेक्ट। अफेक्ट का मतलब होता है असर, इन्फ्लुएंस। जैसे तुम्हारे ऊपर न्यूज चैनल का अफेक्ट है, इन्फ्लुएंस है। जैसे तुम्हारे ऊपर टेलीविजन का इन्फ्लुएंस है, जैसे तुम्हारे ऊपर जिन लोगों को तुम पसंद करते हो उनका अफेक्ट है, इन्फ्लुएंस है, असर है। अच्छा, इफेक्ट का मतलब होता है रिजल्ट। इफेक्ट का मतलब क्या होता है? रिजल्ट। तो साइड इफेक्ट का क्या मतलब हुआ कि जो तुमने खाया था या जो तुम भी तुमने ली थी मेडिसिन, उसके कुछ और भी रिजल्ट आए, है ना। जैसे मान लो तुम्हें दाने निकल आए या तुम्हारा पेट खराब हो गया, whatever, that is called effect ना। एवर्स एक अलग चीज है। एवर्स का मतलब होता है हेट, नापसंद करना, डिसलाइक। तो आसान सा क्वेश्चन था ये, D is the correct answer. पर ये आसान तभी है जब आपको एग्जैक्टली वो क्या आती हो। और ये मैं वो वर्ड लेके आया हूं जो बहुत ही कॉमन है, जिनके बिना आपकी गाड़ी नहीं चलनी है दोस्त, ये तो आपको आने ही चाहिए। Next question, she dash the burn, she dash the brunt of atrocities. Atrocities का क्या मतलब होता है? Crimes. Till the time she became financially independent, वो तब तक मतलब कांड करती रही, तो मतलब कांड करती रही मतलब सहती रही। ब्रंट ऑफ एट्रोसिटीज का मतलब है यहाँ पे उसने क्या किया, बर्दाश्त किया। तो शी, बियर की सेकंड फॉर्म होती है बोर। बियर एक वर्ड होता है ना, इसकी सेकंड फॉर्म होती है क्या, बोर। ठीक है, तो सीधी सी बात है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, शी बोर। ठीक है, मतलब उसने बर्दाश्त किया क्या, क्राइम्स, पर, परेशानियां, मुश्किलें, है ना, कब तक, जब तक वो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं हो गई। ठीक है, अब बियर आपको पता ही है, ये भालू वाला बियर हो गया, B E A R bear, ये इसका मतलब ये भी होता है, ये इसकी फर्स्ट फॉर्म है, तो ये आएगी नहीं यहाँ पे। ठीक है, तो क्योंकि वो पहले करती थी, और अब बाकी आगे का सेंटेंस भी किसमें है, आगे का सेंटेंस भी पास्ट में है, तो ये वाला पोर्शन भी किसमें होना चाहिए, पास्ट में होना चाहिए, इसलिए सेकंड फॉर्म यूज करी, B is the correct answer. ठीक है, अच्छा ये बोर, इसका मतलब क्या होता है, बोर कर देना, वाइल्ड बोर आपने सुना होगा, ठीक है, ये वो वाला होता है, ये पिग को भी बोलते हैं और इसका मतलब गड्ढा भी होता है, बोर इज डिग। ठीक है, और बोर्ड, ये वो वाला बोर है क्या ना, you are very very boring, ये बोरिंग वाला बोर, तो बोरिंग हो जाता है एडजेक्टिव और ये है वर्ब। बस जैसे she bored मी, उसने मुझे बोर कर दिया, तो मैं वर्ब की तरह जब यूज करूँगा तो ये वाला यूज करूँगा, तो आसान हो गया बी। आप गौर फरमा रहे हैं कि मैंने आपको अभी तक बस सात क्वेश्चन कराए हैं, पर हर क्वेश्चन के चार पार्ट हैं, तो सेवन फोर ट्वेंटी एट वर्ड्स हमने डिस्कस किए हैं। ठीक है, next question, the masterpiece that he compose, जो मास्टरपीस उसने बनाया था वो कैसा था, वॉज क्रेडिटेबल। क्रेडिटेबल का मतलब है अप्रिशिएटिंग, जिसकी बड़ी प्रशंसा के योग्य है, बहुत बढ़िया, शानदार, अप्रिशिएटिंग, है ना। क्रेडिबल का क्या मतलब होता है, क्रेडिबल का एक अलग मतलब है, मतलब बिलीवेबल, बिलीवेबल। जैसे आपने सुना होगा ना इनक्रेडिबल, तो इनक्रेडिबल का क्या मतलब होता है, अविश्वसनीय। तो क्रेडिबल जिसपे तुम्हें विश्वास हो, है ना, बिलीवेबल। क्रेड्यूलस, क्रेड्यूलस कौन होता है, हु ट्रस्ट्स अदर्स इजिली, मतलब गलेबल। एक वर्ड और आता है इसके लिए, G U double L I B L E. क्या वर्ड आता है, G U double L I B L E, gullible. Gullible का भी ये मतलब होता है क्या, क्रेड्यूलस। अच्छा भाई, अगला वर्ड क्रेडिटिंग। क्रेडिटिंग का मतलब होता है अ, मतलब किसी को किसी चीज के लिए क्रेडिट देना, किसी को किसी चीज के लिए जिम्मेदार मानना। क्रेडिटिंग मतलब अकाउंटिंग, अकाउंटिंग, किसी को किसी चीज के लिए दोषी मानना या किसी को किसी चीज के लिए जिम्मेदार मानना इज अकाउंटिंग, उसे अकाउंटेबिलिटी देना, रिस्पॉन्सिबिलिटी देना is crediting. So answer is C. Question number ninth, he visits dash, he visits the dash and offers flowers to his mother's grave. तो कहाँ पे गया, कब्रिस्तान गया। कब्रिस्तान को बोलते हैं cemetery. Cemetery is graveyard, graveyard, cemetery. Similarity तो आपको पता ही है, एक जैसा होना किसी चीज का, है ना। आपने ट्रायंगल्स में सिमिलैरिटी पढ़ी होगी, सेम आपने सिमेट्री पढ़ा होगा। सिमेट्री का मतलब होता है कि अगर किसी एक चीज को दूसरी पे रखा जाए तो बिल्कुल सेम आए, है ना। तो सिमिलर और सिमेट्रिकल में डिफरेंस होता है। सिमिलर का मतलब होता है देखने में एक जैसा है, सिमेट्री का मतलब होता है जिसकी साइड, जिसकी एजेस जो ज्योमेट्रिकली एकदम सेम होता है वो सिमेट्रिकल होता है। और असिमेट्री जिसके अंदर नो सिमेट्री हो।
है ना, नो सिमेट्री। तो it's very simple, answer is A. Question number 10, Mother Teresa served the people suffering from the contagious diseases of leprosy. Leprosy किससे लगती है? कॉन्टेजियस है। लेप्रोसी का मतलब होता है वो जो तुम्हें मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, तो ये छूने से फैलती है, ठीक है। तो कॉन्टेजियस क्या होती है? ऐसी डिसीज जो स्प्रेड बाय टच हो और जो छींकने से भी फैल जाए, है ना, या हवा से फैल जाए, जो हवा से भी फैल सकती है वो इन्फेक्शन होती है। तो स्प्रेड बाय एयर, ये हवा से भी फैल जाएगी भाई, अगर हवा में इन्फेक्शन है तो तुम्हें भी लग जाएगा। अच्छा अच्छा, कॉन्टूमेशियस क्या होता है? कॉन्टूमेशियस का मतलब होता है स्टबन, जिद्दी, अड़ियल, मत्थूस। इसके लिए वर्ड आता है रिकॉल्सिट्रेंट। तो एक ही पेज पे आपको बहुत सारे वर्ड मिल रहे हैं, इनको अगर आप नोट कर लेंगे तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। ओके, सो एक वर्ड बचा है, वो वर्ड क्या है? कॉन्टिगुअस। कॉन्टिगुअस का मतलब क्या होता है? बराबर वाला, है ना, छूता हुआ, बराबर में आता हुआ, एडजेसेंट। एडजेसेंट, एडजेसेंट मतलब बराबर वाला, जैसे आपका पड़ोसी घर जिससे आपका बिल्कुल मिला हुआ हो, या वो कंट्रीज जिनके बॉर्डर्स आपस में मिले हुए हैं, जैसे चाइना, भूटान, इंडिया, है ना, श्रीलंका, ये क्या है? कॉन्टिगुअस है। सो आंसर इज सी। एक बार 10 पे जरा स्कोर जरूर देखिएगा अपना कि आपको कितना आता था इसमें से। ये बहुत ही कॉमन वर्ड है, इसलिए उम्मीद है कि आपके 8 टू 10 तो आए होंगे, और अगर नहीं आए हैं तो इन वर्ड्स को सीखिए, रोजाना यूज कीजिए, पढ़ते समय इनको ध्यान दीजिए। या आप ये नहीं कह सकते सर ये कैसे याद करूं, यार ये याद करना बहुत ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये ऐसे वर्ड हैं जो बिल्कुल कॉमन है, आपको आने ही चाहिए। He was not dash of his grandparents arrival. He was not apprised. Apprised का मतलब क्या है? टोल्ड या इन्फॉर्म्ड। उसको नहीं पता था कि उसकी दादी आने वाली है, ठीक है। अगला वर्ड क्या है? अप्रेज्ड। अप्रेज्ड का मतलब क्या होता है? इंक्रीज्ड, इंक्रीज्ड, है ना, जैसे कहते हैं ना इसका अप्रेजल हो गया है, मतलब सैलरी बढ़ गई है, तो अप्रेज्ड मतलब बढ़ा देना। प्रेज्ड का मतलब तो आपको पता ही है, प्रशंसा करना। एक्सटॉल एक और वर्ड है इसके लिए, एक्सटॉल। एक वर्ड और है लॉर्ड। इन सब का मतलब क्या होता है? तारीफ करना। कॉम्प्राइज्ड मतलब कंसिस्ट, किसी चीज में किसी चीज का होना। जैसे मैं कहूं दिस बुक कंसिस्ट या कंप्राइज्ड, uh, ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, तो कंप्राइज का मतलब क्या हो जाएगा? कंसिस्ट।
Answer is C for this question. Question number twelfth, obedient तो आप जानते ही होंगे, ओबीडियंट कहते हैं, बचपन से सुनते आ रहे हो कि भाई बड़ा ओबीडियंट बच्चा है, बड़ा ही ओबीडियंट बच्चा है। तो ओबीडियंट इज बेसिकली जो दूसरों की बात मान लेता हो, है ना। तो वर्ड आ जाएगा कॉम्प्लियंट, है ना, मतलब हु ओबेज, जो बात मानता है। अच्छा, कॉम्प्लेसेंट का मतलब क्या होता है? सेटिस्फाइड, मतलब जैसे मान लो तुम्हारी सैलरी वैलरी हो गई, मान लो छः सात लाख रुपए महीना, तुम आराम से बैठे हो और तुम कह रहे हो आई एम वेरी कॉम्प्लेसेंट, है ना, मुझे अब किसी चीज़ की चिंता नहीं है, बहुत पैसा आ रहा है, है ना। और कंप्लेंट तो आपको पता ही है, जो कंप्लेन होता है ये वर्ब होता है, है ना, इसका जो नाउन है वो कंप्लेन है, कहते हैं ना कंप्लेंट लिखवा दे तो दैट इज कंप्लेंट। अच्छा, यह है कॉम्प्लेसेंट। कॉम्प्लेसेंट का मतलब होता है एकदम केयर फ्री, लापरवाह। तो ये दोनों काफी हद तक एक होते हैं, बट कॉम्प्लेसेंट थोड़ा पॉजिटिव वर्ड है, सेटिस्फाइड है। कॉम्प्लेसेंट का मतलब है एकदम ही सुखी, है ना। जैसे आ, महात्मा गौतम बुद्ध जो थे वो कॉम्प्लेसेंट थे, एकदम केयर फ्री थे, जिसे ना नुकसान की परवाह हो ना फायदे की चिंता हो, ठीक है, that is complacent, complacent. So answer for this one is C, compliant मतलब obedient. Next question, remark of praise, इसका मतलब क्या हुआ भाई? किसी की तारीफ करना। Remark of praise is compliment, compliment, है ना। और कॉम्प्लीमेंट का क्या मतलब होता है? कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है कोई चीज जब किसी के साथ जाती है, है ना, तो वो कॉम्प्लीमेंट होती है। जैसे तुमने देखा कि लड़कियां क्या करती हैं, पिंक सूट पहनेंगी तो पिंक यहाँ पे वो कान में जो डालती हैं पियर्सिंग करा के, कान में जो डालती हैं वो भी कैसा हो जाता है उनका, वो भी मैचिंग का होता है। कॉम्प्लेसेंट का मतलब है जो मैच करे, सूट करे। कॉम्प्लीमेंट मतलब दैट सूट्स, ठीक है। इसका एक मतलब होता है, एक मतलब और होता है कॉम्प्लीमेंट का, something which is given for free, है ना, या फिर एज अ टोकन, तो मैं ऐसी मजे में दी गई, है ना। कॉम्प्लीमेंट्री जानते हो ना, कहने कॉम्प्लीमेंट्री फूड, कॉम्प्लीमेंट्री गिफ्ट्स, है ना, तो ये मेंट्री करके यूज होते हैं। कॉम्प्लीमेंट्री मतलब फ्री या फिर टोकन की तरह दे दिया गया कि भाई चलो इस्तेमाल करो। आजकल शैम्पू बिक रहे हैं, मतलब मिल रहे हैं सौ रुपये दे के तुम कई सारे कॉम्प्लीमेंट्री शैम्पूज मंगा सकते हो, मतलब मैंने देखा है बहुत सारे लोग कर रहे हैं ऐसा, तो वो क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री है। अच्छा, कंप्लेन आपको पता ही है कंप्लेन क्या होता है। कंप्लीशन का मतलब क्या होता है, कंप्लीट होता है नाउन, कंप्लीट होता है वर्ब, और कंप्लीशन उसी का नाउन होता है, बस। Answer is B.
Next question, related to spring. Spring ये वो कूदने वाला स्प्रिंग नहीं है, मौसम वाला स्प्रिंग है। तो मौसम वाले स्प्रिंग के लिए वर्ड आता है वर्नल। वर्नल का मतलब क्या होता है कि, अ, ऐसा मौसम या वो मौसम जो स्प्रिंग का होता है, बाहर वाला मौसम, जब सब तरफ फूल खिले हो, सब कुछ बढ़िया हो, है ना, तो आप कह सकते हैं वर्नल फ्रूट्स, वर्नल फ्रूट्स या वर्नल फ्लावर्स जो बाहर के मौसम में खिलते हैं। Aural is related to ear, related to ear, कान से संबंधी इज ऑरल। और वीनल का मतलब क्या होता है? वीनल का मतलब होता है करप्ट, करप्ट, जहां पे बहुत ज्यादा करप्शन हो, करप्ट हो, that is venal. Oral is related to mouth. So answer is B in this one, vernal. What is a beggar? What, what word do you have the word for, for the word beggar? Bed, beggar is basically mendicant. Mendicant is beggar. A is the correct answer. Mendicant. Mendacious is झूठा, liar, झूठा. Veracious is taken from the word veracity. Veracity मतलब truthfulness. तो veracious कौन हो गया? Truthful, है ना। और sagacious एक अलग वर्ड है जिसका मतलब होता है वाइस, प्रूडेंट, डिसर्न। तो कभी-कभी मैं आपको एक से ज्यादा वर्ड भी दे रहा हूं एक ही के, तो इसलिए आज आप देखेंगे आज जो 50 क्वेश्चन है उसमें लगभग आपके वर्ड 100 से भी ऊपर जाएंगे। तो answer is A, mendicant is beggar. इसके लिए एक वर्ड और देता हूं आपको, पॉपर। पॉपर, बैगर, मेंडिकेंट, तीनों भिखारी होते हैं, याद रखना आराम से, है ना। ये जो तुम्हारा फ्रेंड है हमेशा तुमसे पैसे मांग सकता, मांगता रहता है, इसमें से किसी का एक नाम सेव कर लो, ये वाला वर्ड याद हो जाएगा। ये एक अलग तरीका है याद करने का। बोनांजा कहते हैं ना, बोनांजा आया, बोनांजा का मतलब होता है किसी चीज का बहुत ज्यादा होना, है ना। Windfall, windfall, bonanza, A is the correct answer. Shortfall का मतलब होता है कमी, डर्थ। इसके लिए एक वर्ड और आता है स्कारसिटी। ऐसी विंडफॉल और बोनांजा इसके उल्टे हो गए तो इसका मतलब हो जाएगा किसी चीज का ज्यादा होना। प्लियोथोरा भी आता है इसका, plethora, plethora, windfall, bonanza. Befall का मतलब होता है फॉल से ही बना, बी फॉल मतलब गिर जाना, टू फॉल डाउन। और रेनफॉल, रेनफॉल भी बताऊंगा क्या। A is the correct answer for question number 16। Next question, difference of opinion. आपने देखा होगा अगर आप न्यूज चैनल्स देखते हैं इंग्लिश में तो बार बार एक वर्ड यूज करते हैं डिसेंट। अपोजिशन के लिए वर्ड होता है यूज डिसेंट। तो डिसेंट का मतलब क्या होता है?
ऑपोजिशन, मतलब आंसर इज बी। और ये डिसेंट तो आपको पता है, मॉडेस्ट, तमीज से चलने वाला, कोई छचोरापन नहीं करने वाला। जैसे अमिताभ बच्चन है, किसी भी कहीं पे भी आते हैं बड़ी तमीज से, बड़े लोग कहते हैं अरे आप तो superstar of the millennium है, अरे ये सब तो आपका प्यार है, तो बड़ा डिसेंट आदमी है ना, मॉडेस्ट आदमी है। अच्छा, डिसेंट का मतलब होता है, आपने सुना होगा ना, असेंडिंग, डिसेंडिंग। डिसेंडिंग मतलब नीचे जाता हुआ, गोइंग डाउनवर्ड, है ना, और ये उसका उल्टा हो जाएगा, गोइंग अपवर्ड। तो असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर में आप पहले नंबर लगाते थे, आपको याद होगा, तो वही असेंडिंग डिसेंडिंग होता है। B is the correct answer. To break law, किसी लॉ को तोड़ देना, उसके लिए वर्ड आता है डिफाई, डिफाई द लॉ। तो डिफाई इज टू ब्रेक, ठीक है। रिफ्यूज का मतलब होता है मना कर देना, है ना, रिफ्यूज का मतलब होता है रिजेक्ट कर देना। फॉर एग्जाम्पल, तुमसे किसी ने बोला कि आ, हाँ मेरे साथ बिजनेस स्टार्ट कर दो, आधे पैसे मैं लगा रहा हूँ, तुम सिर्फ तुम सिर्फ आधे पैसे लगा दो, पूरा बिजनेस में मैं देखूंगा, तो तुमने मना कर दिया, तो ये क्या हो गया, रिफ्यूज कर दिया। डिनाई का मतलब होता है जब तुम रिफ्यूज नहीं कर सकते, तुम्हारे पास ऑप्शन नहीं है, तब भी तुम मना कर रहे हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल तुम्हारा एक फ्रेंड है, ठीक है, इसने तुमसे मांगी तुम्हारी टी शर्ट या कोई जैकेट, बहुत बढ़िया कि भाई अपनी जैकेट दे दे, भाभी से मिलने जाना है तेरी, ठीक ना, तुमने अपनी बढ़िया सी जैकेट इसको निकाल कर दे दी। अब इसी बीच क्या होता है, तुम्हारी और इसके बीच में कुछ अनबन हो जाती है, इसने तुमसे कहा भाई, तुमने इससे कहा भाई मेरी जैकेट तो वापस कर दे, ये कह रहा है तेरी बस की हो तो ले ले, हैं ये क्या बात हुई भाई, जैकेट मेरी है, जैकेट तो दे, नहीं दूंगा, क्या कर लेगा तू, दैट इज डिनाई। डिनाई का मतलब है टू रिफ्यूज टू पे या give what is due on you, जो तुम्हारे ऊपर ड्यू है तुम वो देने को भी मना कर रहे हो, है ना, दैट इज डिनाई। तो रिफ्यूज में तुम्हारे पास हमेशा ऑप्शन है, भाई नहीं कर रहा, मेरी मर्जी, बिजनेस स्टार्ट आपके साथ, लेकिन भाई अगर तुम्हारी बाइक मांग के लेके गया हूँ, स्कूटर लेके गया हूँ, तुम्हारी गाड़ी ठोक दी है मैंने, तो वो तो सही कराऊंगा ना, और नहीं कराऊंगा तो डिनाई कर रहा हूं मैं। डिफाई का क्या मतलब होता है? डिफाई का मतलब होता है टू वर्शिप, है ना। तुमने ये वर्ड सुना होगा डीईटी, इसका मतलब होता है गॉड या फिर गॉडेस, देवी देवता, है ना। तो डीफाई मतलब वर्शिप करना, देवी देवता की मूर्ति बना के कैसे भी, that is defy. Answer is C, defy. Question number 19, related to less expenditure. एक ऐसी चीज जो सस्ती है उसके लिए आप क्या कहते हैं, भाई बहुत इकोनॉमिकल है ये, तो बहुत इकोनॉमिकल है। इकोनॉमी क्या होता है? Economy is basically system of finance, है ना। सिस्टम ऑफ फाइनेंस होता है जब मतलब जिसके कैसे इकोनॉमी हमारी चलती है, है ना, वेल्थ कह सकते हो, या फिर, अ, मतलब वो जो पूरा सिस्टम है जिसके अंदर सारे बिजनेस चलते हैं, दैट इज कॉल्ड क्या, इकोनॉमी। अच्छा जी, इकोलॉजिकल आपको पता ही है, रिलेटेड टू एनवायरमेंट। और इको कॉन्शियस का क्या मतलब है, जो इको, जो इन्वायरमेंट को लेके बहुत ज्यादा कॉन्शियस हो, पॉ-, पॉलीथीन का यूज नहीं करता हो, गाड़ी अपनी कम चला, कम चलाता हो, पानी वेस्ट नहीं करता हो, तो ये कौन है, इको कॉन्शियस, हु केयर्स या फिर knows well about environment is eco conscious. Answer is C. Question number twentieth. Question number twentieth कहते हैं ड्रामेटिक एंड एग्जैजरेटेड। एग्जैजरेटेड का मतलब होता है किसी चीज को बड़ा चढ़ा कर कहना। ड्रामेटिक का मतलब होता है जिसमें बहुत ज्यादा ड्रामा हो, पता नहीं चल रहा हो कि कब क्या हो रहा है, बहुत ज्यादा इमोशंस हो, है ना। ऐसी चीज को हम बोलते हैं हिस्ट्रियोनिक, है ना। हिस्ट्रियोनिक, अ, जोक्स होते हैं हमारे पास, है ना, बड़े ही ड्रामेटिक होंगे, मजेदार होंगे। और हिस्ट्रिकल का क्या मतलब होता है, फनी, जिससे तुम्हें हंसी आए। तो इन दोनों में डिफरेंस है। ये सिर्फ बेसिकली रिलेटेड टू कॉमेडी होता है, है ना। ये कैसा भी हो सकता है, हिस्ट्रियोनिक जरूरी नहीं है कि जोक्स हो, हिस्ट्रियोनिक ड्रामा भी हो सकता है, ठीक है। जैसे हिस्ट्रियोनिक के लिए तुम वो कह सकते हो, तुमने अगर मिर्जापुर देखा है तो वो कैसा हिस्ट्रियोनिक है, उसमें बहुत ज़्यादा गाली गलौच, मतलब, मतलब हर एक चीज़ को बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम में दिखा दिया, हिस्ट्रियोनिक है, बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट करके, बड़ा चढ़ाकर, है ना। एग्जैजरेटेड मतलब बोस्ट, बड़ा चढ़ा के कह देना किसी चीज़ को। अच्छा, हिस-, हिस्टोरिक का क्या मतलब होता है? हिस्टोरिक का मतलब होता है फेमस इन हिस्ट्री, और हिस्टोरिकल का मतलब होता है रिलेटेड टू हिस्ट्री। जैसे मैं कहूं I have a historical book, मतलब a book which is related on history, related to history. और हिस्टोरिक का मतलब है, जैसे मैं कहूं कि it was the historic decision. Historic का मतलब है जो हमेशा फेमस में, जो फेमस रहेगा हिस्ट्री में, मतलब इंपॉर्टेंट भी कह सकते हो। It so demonetisation was a historic move. Historic move का मतलब है जो इतिहास में प्रसिद्ध हो गया और प्रसिद्ध रहेगा और बड़ा इंपॉर्टेंट था, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, historic. Answer is going to be D, histrionic.
पिग, पिग के लिए मैंने आपको बताया था बोर कहते हैं, वाइल्ड बोर है ना, जंगली पिग को वाइल्ड बोर बोलते हैं। बियर आपको बताइए भालू होता है, ये वाली beer it's a drink we all know. और ये बोर क्या है, ये सेकंड फॉर्म ऑफ बियर है। तो ये क्वेश्चन तो बहुत आसान था और आपने देखते ही लगा दिया होगा। पिग के लिए आंसर हो जाएगा डी, मैं पढ़ा भी चुका हूं, boar. Next question, the survey was conducted to dash information on eating habits of people. To elicit, elicit का मतलब क्या होता है, कोट करना, साइट करना। जैसे तुम मुझसे कहो सर एक एग्जाम्पल दीजिए, तो आप इसको इंग्लिश में कैसे करेंगे, sir please quote an example, sir please cite an example, sir please elicit an example. Elicit का मतलब क्या होता है, कोट करना या साइट करना, किसी चीज को बताना। इल्यूड मैंने अभी आपको बताया था शुरू में ही, एस्केप, वो जो पुलिस वाला क्वेश्चन था, बिजनेसमैन वाला, एस्केप, बच के निकल जाना। इलिसिट का मतलब होता है इलीगल, मतलब नॉट एक्सेप्टेड बाय सोसाइटी। ठीक है, कुछ ऐसा जो कि कानूनी के शायद कानून के हिसाब से ठीक हो पर समाज उसको नहीं मानेगा। फॉर एग्जाम्पल, हाँ, फॉर एग्जाम्पल कोई लड़का है जो शराब पीने लगा है, तो उसका समाज, उसके घर वाले उसको एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे, पर इसका मतलब थोड़ी पुलिस पकड़ के ले जाएगी अगर शराब पियोगे तो। तो वो इलीगल नहीं है, वो शराब पीना इलीगल नहीं है, पर इलिसिट है, समाज में उसे अच्छा नहीं समझा जाता। तो जिसे अच्छा नहीं समझा जाता समाज में वो इलिसिट होता है। ये डिफरेंस है इलिसिट और इलीगल में, याद रखिए। एल्यूड भी मैंने आपको बताया था, इशारा करना, टू हिंट, हिंट देना और किसी को इशारा करना। तो answer is the survey was conducted to dash information, to elicit information, मतलब to quote information. A is the correct answer, to give information. Next question, the theme of the story is, the theme of the story is the dash long lasting power of love. तो कैसी, एंड्यूरिंग। एंड्यूरिंग का मतलब क्या है, एंड्यूरिंग का मतलब है जो बहुत जबरदस्त हो, जो सब कुछ बर्दाश्त कर सकती हो, है ना, एंड्योरिंग पावर ऑफ लव। तो एंड्योरिंग मतलब पावरफुल और something that can bear any hurdle. कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, कोई भी दुविधा, शक, तकलीफ आ जाए, जो सब बर्दाश्त कर ले वो एंड्योरिंग होता है, है ना। अच्छा, इनएंड्यूरेबल, इनएंड्यूरेबल मतलब है क्या? That can not be endured, जिसको बर्दाश्त नहीं किया जा सकता हो, जिसको बर्दाश्त नहीं किया जा सकता हो। अन लग गया ना, मतलब नॉट एंड्योरेबल, है ना। एंड्योर सुना होगा ना तुमने, एंड्योर, एंड्योर का मतलब क्या होता है? बर्दाश्त करना, सस्टेन करना, है ना, लगे रहना। तो अनएंड्योरेबल जिसको नहीं कर सकते हो। Undurable that doesn't last long, जो ज्यादा लंबा नहीं चलता उसे हम अनड्यूरेबल बोलते हैं। ड्यूरेबल क्या होता है? जो लंबा चलता है। ड्यूरेबल बैटरी सेल्स आते हैं। अनड्यूरेबल जो लंबा नहीं चलेगा। और एंड्यूरेबल, ये एंड्यूरेबल अगर आ गया, endurable again that last long. तो the theme of the story is enduring power of love, है ना। एंड्यूरिंग का मतलब क्या होता है? यहाँ पे एंड्यूरिंग बेहतर होगा क्योंकि ये क्या है? एडजेक्टिव है, ठीक है। Enduring power of love, answer is C. Next question. आज वोकैब की क्लास है तो आ, मुझे उम्मीद है कि आप देखिए, मैं थोड़ा सा तेज़ भी इसलिए पढ़ा रहा हूँ ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा वर्ड कवर कर सकूँ, है ना। और रिकॉर्डेड क्लास में ये फ़ायदा होता है कि बात कम होती है तो काम ज़्यादा होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है his acts of philanthropy. Philanthropy का क्या मतलब होता है? जेनरोसिटी। फिलेंथ्रोपिस्ट, तो फिलेंथ्रोपिस्ट, काइंड और जेनरस तीनों का मतलब एक जैसा होता है, ऐसा आदमी जो अपनी चीजें बांट सकता हो दूसरों के साथ, ठीक है। जैसे तुमने सुना होगा नाम दानवीर कर्ण का, कवच और कुंडल भी दे दिए थे उसने अपने, तो वो सबसे बड़ा एग्जाम्पल है फिलेंथ्रोपी का, ठीक है। तो फिलेंथ्रोपी, फिलेंथ्रोपिस्ट, काइंड, जेनरस, ये सारे के सारे क्या होते हैं? इसका मतलब होता है कि जो दूसरों के साथ सब बढ़िया रहता हो, तो that is respectable. Respectable, respectable का मतलब क्या होता है? आदरणीय माना जाए जिसको, है ना। ऑनेस्ट, पोलाइट, सब हो इसके अंदर, ऑनेस्ट भी हो, पोलाइट भी हो, मॉडेस्ट भी हो, ये कई सारी क्वालिटी जिसमें होंगी वो क्या होगा, रिस्पेक्टेबल होगा। एक्सेप्टेबल, एक्सेप्टेबल जिसको आप एक्सेप्ट कर सकते हो, दैट कैन बी एक्सेप्टेड, जिसे माना जा सकता हो। और रिस्पेक्टिव का मतलब होता है रिलेटेड। रिस्पेक्टिव का क्या मतलब होता है, रिलेटेड, है ना। किसी चीज से कोई चीज अगर रिलेटेड है तो हम कहते हैं रिस्पेक्टिव। जैसे मैंने कहा, अ, all the students take out your respective books, मतलब अपनी अपनी निकालनी है। रिलेटेड मतलब जो तुमसे रिलेटेड है, तुम्हारी है। तो रिस्पेक्टिव का क्या मतलब होता है, आपने देखा भी होगा बहुत जगह रिस्पेक्टिव यूज होता हुआ, मतलब related. So answer is B. देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है ना, ये ऐसे वर्ड नहीं है कि जो बहुत डिफिकल्ट हैं, जो आपको आते नहीं होंगे कभी, जो आपने कभी देखे नहीं होंगे। ये सारे वर्ड आपने देखे हैं, पर जब आपने रीडिंग करी ना तो आप इन्हें इग्नोर करते हुए चले गए, आपने इन वर्ड्स का ध्यान नहीं रखा और इसलिए आपको दिक्कत होती है। तो मेरे बच्चे बस आपको इन वर्ड्स का ध्यान रखना है, चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएंगी। Next word, clever and involving new ideas, चालाक है ना, और जो नई नई चीज़ें लेके आता है, श्रीउड भी आता है इसके लिए एक वर्ड। एक वर्ड और आता है कैनी, एक वर्ड आता है निफ्टी, ये सारे के सारे चालाक हैं। और एक वर्ड आता है इनजेनुअस, इनजेनुअस है ना, जो चालाक होता है। जीनियस तो आपको पता ही है, इंटेलिजेंट होता है, ब्रिलियंट होता है, ठीक है। जेन्युइन का मतलब होता है something which is not fake, not fake, है ना। जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स जो कि फेक नहीं है, है ना। इनजेनुअस का क्या मतलब होता है, ये डिफरेंट है देखो स्पेलिंग में, इसीलिए तो ये होमोनिम है। इनजेनुअस का मतलब होता है कोई ऐसा जो सीधा साधा भोला भाला हो, नाइव, इनोसेंट, सीधा साधा भोला भाला। Answer is A, ingenious. People living in drought ridden areas, drought का मतलब क्या होता है, सूखा पड़ जाना, स्कारसिटी ऑफ वाटर या रेन। इस, हाँ, people living in drought ridden areas walk miles for, for Adam's ale. Adam's ale जानते हो क्या होता है भैया? एडम्स एल बोलते हैं वाटर को। ये तो याद रख ही सकते हो, बहुत बार यूज होता है। एडम्स एल का क्या मतलब है, वो पहला ड्रिंक मतलब एडम की शराब। तो एडम तो एक ही शराब पीते थे, क्या, कौन सी, पानी, है ना। तो Adam's ale is water. Blue blood का क्या मतलब होता है, फ्रॉम रॉयल फैमिली, कोई रॉयल फैमिली से है एकदम, है ना। मान लो राजा महाराजाओं की फैमिली में से है, मुगल की फैमिली में से कोई है, तो हम उसे क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं ब्लू ब्लड। एलेक्सर का क्या मतलब होता है? अमृत, है ना, अमृत, अमृत कह सकते हो, दी मोस्ट प्रेशियस ड्रिंक जिसे आप कहते हैं, अमृत। तो जिंदगी का जो अमृत हो जाएगा उसे हम बोलते हैं एलिक्सर ऑफ लाइफ, है ना। ओल्ड फ्लेम का क्या मतलब है? पुरानी शत्रुता चल रही है तुम्हारी किसी से, पुरानी लपटें उठ रही हैं, है ना, ओल्ड फ्लेम है, तो ओल्ड फ्लेम का क्या मतलब होता है? हॉस्टिलिटी, है ना, लपटों का उठना कि पुरानी पुरानी तुम्हारी किसी से हॉस्टिलिटी है, एनमिटी, शत्रुता, है ना, ओल्ड पुरानी है, तो उसे हम क्या बोलते हैं? Old flame. Answer is A. Next question, the beggar sat, beggar बैठ गया, and dash for receiving the alms and cooled his heels. Cooled his heels का मतलब क्या होता है? वेट करना, एड़ी को ठंडा रखना अपनी। कैसे याद रख सकते हो भाई, एड़ी को ठंडा कैसे रखोगे? वेट करोगे तो एड़ी ठंडा रहेगी, आराम से बैठोगे, काम नहीं करोगे। Took to heels, took to heels का मतलब है हील का इस्तेमाल किया, मतलब रन करना, टू रन अवे, भाग जाना। जैसे when the thief saw the police he took to heels, वो भाग गया, दौड़ लगा दी, है ना। जम्प्ड द बैंड वैगन का मतलब है फॉलो द ट्रेंड। जैसे मान लो, अ, मान लो एक फैशन चला, वो जो अभी आज से कुछ साल पहले स्पाइक्स का फैशन चला था, ब-, खड़े बाल करने का, ठीक है, या फिर आजकल बियर्ड का फैशन चल रहा है, तो आपको देखेगा कि हर दूसरा बंदा दाढ़ी लगता ही है। तो इसका मतलब क्या होता है? Jumped the bandwagon, follow the trend, ठीक है। ब्रो बीट, ब्रो बीट का क्या मतलब होता है? ब्रो बीट का मतलब होता है मतलब किसी से गुस्सा हो जाना, है ना, टू गेट एंग्री, है ना, मतलब किसी पे गुस्सा निकालना या किसी पे आंख दिखाना किसी को, या किसी से बदतमीजी कर लेना, किसी भी तरीके से गुस्सा दिखाना is browbeat. Answer is B. ऐसे भी याद रख सकते हो, ब्रो को अपने तुमने पीट दिया, ब्रो बीट, अपने भाई को पीट दिया, तो वो क्या हो जाएगा? गुस्सा दिखाना। The corrupt officer was arrested for oiling his hands, मतलब फॉर टेकिंग ब्राइब, रिश्वत लेना, हाथ चिकने करना ना, कहते हैं कि भाई इसके हाथ चिकने करो, है ना, मतलब हाथ किससे, तेल से चिकने नहीं होते हाथ, हाथ पैसे से कहते हैं ना, हमारे यहाँ कहते हैं कि भाई हाथ गर्म करना पड़ेगा, मतलब oiling his hand, taking bribe. Giving up the ghost का मतलब होता है स्टॉप वर्किंग। अगर ये किसी इंसान के लिए यूज होगा तो उसका मतलब हो जाएगा मर जाना, die. Giving up the ghost, किसको दे दिया, भूत के पास चली गई कोई चीज, मतलब बेकार हो गई, उसकी आत्मा निकल गई, है ना, बेकार हो गई। किकिंग द बकेट का मतलब भी यही होता है, डाई। किक द बकेट, ऐसे सोच याद रखना कि बाथरूम में नहा रहा था, बाल्टी पे लात रखी, गिरा और मर गया, तो kicking the bucket is to die, मर जाना। ब्रेकिंग द आइस का मतलब है टू ब्रेक साइलेंस और इनिशिएट अ कन्वर्सेशन। अब इसका मतलब क्या हुआ, फॉर एग्जाम्पल एक पार्टी है, आपका फ्रेंड आपको एक पार्टी में ले गया और उस पार्टी में आपका जानने वाला कोई भी नहीं है, तो आज दिक्कत क्या हो गई है, आज आपसे कोई बात करने वाला नहीं है, तुम्हें समझ ही नहीं आ रहा कि क्या करूं। फिर तुम्हें वहां पे एक पुराना दोस्त मिल गया, है ना, पर तुम्हें समझ में नहीं आ रहा इससे भी बात करूं, ये बात करेगा या नहीं। फाइनली तुमने जाके उससे बात कर ली and you broke the ice, है ना, मतलब स्टार्टेड कन्वर्सेशन। तो कहीं पे साइलेंस है, हेसिटेशन है, कोई बात करने वाला नहीं है और आप वहां पे जाके बात इनिशिएट कर देते हैं, सबको कंफर्टेबल कर देते हैं, that is called breaking the ice. So answer for this one is D, oiling his hands. The chief minister is dash and hence is liked by the police. Above board. Above board का मतलब जानते हो? अबव बोर्ड का मतलब होता है someone who is very honest, है ना, समवन जो कि ईमानदार है, अपराइट और बड़ा ही सही है, है ना, अपराइट है और बहुत ही सही है। तो उसके लिए हम, इसीलिए हमने क्या कहा कि चीफ मिनिस्टर को पब्लिक क्यों पसंद कर रही है, क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा अपराइट है। अपराइट का मतलब क्या बताया मैंने, अपराइट या अच्छा भाई, अगला वर्ड है अ बैड एग। ये तो हमारे यहाँ भी यूज करा जाता है भाई, गंदा अंडा है ये, बेकार आदमी है, डिसऑनेस्ट, बैड या फिर डिसऑनेस्ट। ये इनफॉर्मली यूज होता है, फॉर्मली यूज नहीं होता, ठीक है। तो मतलब एकेडमिक्स वगैरह में ये यूज नहीं होता, पर अक्सर कभी एग्जाम में आ जाए तो आप याद रखिएगा इसका क्या मतलब होता है, बैड और dishonest person. And eye wash, eye wash का क्या मतलब होता है, कहते हैं ना आंखों में धूल झोंक देना, बेवकूफ बना देना, झूठे वादे करना, ठीक है, टू मेक फेक प्रोमिसेस, झूठे वादे करना। एट लार्ज का क्या मतलब होता है, ऑन बिग स्केल, कोई चीज बड़े लेवल पे की जा रही है, तो that means at large. Answer is C, above board.
Trying to convince his pedantic father. अब पहले वर्ड जानेंगे पीडेंटिक। पीडेंटिक का मतलब होता है someone who follow the rules strictly. जो स्ट्रिक्टली फॉलो करेगा रूल्स उसे हम क्या बोलते हैं? पीडेंटिक। तो trying to convince his pedantic father is like beating the air, है ना, हवा को बीट कर देना, मतलब very difficult, something very difficult या फिर समथिंग ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल, बिल्कुल इम्पॉसिबल सा होना, ठीक है। ब्लू स्टॉकिंग का क्या मतलब होता है? ब्लू स्टॉकिंग का मतलब होता है पढ़ी लिखी लड़की है कोई, है ना। अब ब्लू स्टॉकिंग का मतलब होता है अ लर्नेड वुमेन। कैसे याद रखोगे? स्टॉकिंग्स किसके होते हैं? वुमेन के होते हैं, लड़कियां ही पहनती है स्टॉकिंग, लड़के तो पहनते नहीं है। तो अब ब्लू स्टॉकिंग का मतलब है अ लर्नेड वुमेन, एक पढ़ी लिखी, बड़ी एजुकेटेड, अच्छे से तमीज से चलने वाली लेडी, जबरदस्त पर्सनालिटी, जैसे तुम कह सकते हो सुष्मिता सेन, इंदिरा गांधी, है ना, ये लोग ब्लू स्टॉकिंग्स लगते थे। चलने का अंदाज, बात करने का अंदाज, मतलब बोलेंगे तो लगेगा भाई क्या कह दिया है, दिल खुश हो गया, थोड़ी देर और बोल के दिखाओ। तो ये होती है ब्लू स्टॉकिंग्स। ये नहीं है कहाँ जा रहा है तो वो मेरे पैसे तो दे दे, तूने कब से पिज्जा नहीं खिलाया, है ना, वो वाली ब्लू स्टॉकिंग्स नहीं होती हैं। ब्रिंगिंग डाउन दी हाउस का मतलब होता है कि किसी को बहुत ज्यादा हंसा देना, जैसे मान लो इतना हंसा देना कि पब्लिक लोट पोट हो जाए, है ना, तो ये क्या है, ब्रिंगिंग डाउन दी हाउस। जैसे तुम कह सकते हो the movie, the movie made people, या the movie, the movie made the audience brought down the house, मतलब टू मेक लाफ, किसी को बहुत बुरी तरीके से हंसाना। बेड ऑफ रोजेस का मतलब क्या होता है? कहते हैं ना life is not a bed of roses, life is not a bed of roses, मतलब something not very easy, not very easy. तो answer for this one is C. Next question, when this honest politician party came into power, जब ये ईमानदार पॉलिटिकल पार्टी सत्ता में आई, it dash off the corrupt bureaucrats, so it clipped the wings. Clipped the wings का मतलब होता है कंट्रोल करना, छटनी कर देना, बुराइयों को रोक देना। फॉर एग्जाम्पल, जैसे जब तुम घर पे होते हो और मम्मी पापा नहीं है, तो तुम्हारा जो मर्जी चाहता है तुम वो करते हो, फ्रेंड्स को भी बुला लेते हो, पार्टी भी कर लेते हो, है ना। कुछ तो बहुत बड़े वाले हैं जो चीज़ें घर में अलाउड नहीं होती, वो भी घर में लाके सेवन कर लिया जाता है उनका, है ना। लेकिन जब तुम्हें पता है पापा आ गए, मम्मी आ गई, तो क्या हो जाएगा, क्लिप्ड हो जाएंगे तुम्हारे विंग्स और तुम तमीज से लाओगे, किताब लेके पढ़ने बैठ जाओगे। तो ये क्या होता है, क्लिप्ड द विंग कर देना, कंट्रोल कर देना किसी को, प-, परों की छटनी कर देना, है ना। क्लिप्ड मतलब काट देना, पर काट देना। ड्रॉ दी लॉन्ग बो का मतलब है कि तुम्हें लंबा, बो का मतलब क्या होता है, धनुष निकालना और ऐसे तान देना, मतलब टू गेट एंग्री या टू अटैक कह सकते हो, है ना। किसी पे, किसी पे अटैक करना या फिर गुस्सा हो जाना किसी से बहुत ज्यादा, किसी के लिए शत्रुता रखना मन में is draw the long bow, ठीक है। करी फेवर का क्या मतलब होता है भाई? तुम किसी को करी खिला रहे हो, उसके ऊपर फेवर कर रहे हो, तो क्या कर रहे हो? चापलूसी कर रहे हो, है ना। तो to be, to be a sycophant, sycophant क्या होता है? चापलूस। To be a sycophant, sycophant होना मतलब चापलूस होना, चापलूस होना, साइकोफेंट। शॉर्ट वाइट फेदर का मतलब है शो कावर्डिस, डरपोकी दिखाना भाई, है ना, डरपोक होना या डरपोकी दिखाना। तो answer for this one is C, है ना, किसी का बहुत डरपोक होना, डरपोकी दिखाना is showing white feathers. Okay guys, so let's move on to the next question. His dash, his dash impressed the jury members. तो कैसी टंग थी? ऑयली टंग थी। ऑयली टंग का मतलब है जो बड़ी मीठी जुबान हो, बड़े प्यार से बात करते हो। तुमने ऐसे लोग देखे होंगे, आपसे जनाब से प्यार से बिठाएंगे, बहुत तमीज से बात करेंगे, that is oily tongue. Oily tongue का मतलब क्या होता है? Means to be very polite and modest in conversation, ठीक है। कोल्ड रिसेप्शन का मतलब क्या होता है? कोल्ड रिसेप्शन का मतलब होता है तुम्हारा कोई बहुत दि-, दिन बाद तुम्हारा कोई दोस्त मिला है तुम्हें, या मान लो एक तुम्हारी एक मतलब एक लड़की थी स्कूल टाइम में तुम्हें बहुत लाइक करती थी, पर उस समय तुम्हारा कोई इंटरेस्ट नहीं था इसमें, तुम पढ़ाई स्पोर्ट्स और बहुत सारी चीज़ों में थे। आज तुम दोनों सेम कॉलेज में पहुंचे हो, तो हुआ क्या है कि कॉलेज में जाते ही लड़की बन गई एकदम हीरोइन, है ना, और भाई पढ़ पढ़ के तुम्हारे चश्मा वश्मा लग गया, तुम्हें कोई दिक्कत है नहीं, मतलब तुम्हारे साथ दिक्कतें थोड़ी हो गई हैं, हेल्थ इश्यूज हो गए हैं, या तुम अब इतने अच्छे दिखते नहीं हो, जो भी है। तुमने जाके, अ, लड़की को बोला हाय, अ, दीपिका, उसने कहा या तुम कौन? तुमने अरे मैं दीपक। अच्छा दीपक, अ, कौन दीपक? अरे तुम्हारे साथ स्कूल में था। अच्छा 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 ठीक है ओके। <laughs> ये क्या हो गया? कोल्ड रिसेप्शन दे दिया उसने तुम्हें। रिसीव तुम्हें कैसे किया? कोल्ड रिसेप्शन मतलब किसी को इग्नोर मार देना, है ना, और ट्रीट एब्रप्टली, अजीब तरीके से किसी के साथ बिहेव करना, कोल्ड रिसेप्शन देना। मेहमान आए तुम्हारे घर, तुमने बैठने को भी नहीं पूछा, पानी भी नहीं पूछा, कोल्ड रिसेप्शन दे दिया। हिमालयन ब्लंडर का क्या मतलब होता है? बिग मिस्टेक, कोई बहुत बड़ी तुमने गलती कर दी है। जैसे फॉर एग्जाम्पल तुम्हारा एग्जाम था और तुमने क्या किया, तुमने ओ एम आर शीट ही गलत कर दी, तो ये क्या हो गया, हिमा-, हिमालयन ब्लंडर, सब गलत हो जाएगा तुम्हारा। क्लोविन हूफ्स का मतलब होता है, तुमने खुर देखे होंगे, खुर, तो जो खुर होते हैं ना वो दो पार्ट में बटे हुए होते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये खुर है, तो ये खुर ऐसा नहीं होगा, ये दो पार्ट में बटा हुआ होगा, थोड़ा सा ऐसा सा होगा, ठीक है, दो पार्ट में बटा हुआ होगा, हम्म, ऐसा सा होगा, ऐसा सा, ठीक है। तो ये दो पार्ट में बटा हुआ होगा, बीच में गैप होगा, that is called cloven hoofs, है ना। तो हूफ आप जानते हैं खुर, क्लोविन हूफ्स का मतलब क्या होता है, means to be separated in two parts. So answer is basically A, oily tongue. Question number 33. Question number 33 कहता है when his grandmother passed away he was, he was in doldrums. Doldrums का मतलब है डिजेक्टेड. डोल्ड्रम्स डिजेक्टेड था, बहुत ज्यादा सैड था, कंफ्यूज सिचुएशन में था, समझ में नहीं आ रहा था क्या करोगे। हॉट पोटैटो का मतलब क्या होता है? हॉट पोटैटो का मतलब होता है टॉक ऑफ द टाउन, ऐसी चीज जिसके बारे में सब जगह बात हो रही है, हॉट पोटैटो है। जैसे, अ, अभी वो अग्निवीर वाला इशू था, वो हॉट पोटैटो था। हमारे यहाँ हर दिन हर वीक हमारी कंट्री में एक हॉट पोटैटो होता है, एक ऐसा मुद्दा होता है जो बहुत ही गर्म होता है, है ना। फिर वो एक हफ्ते चलता है, हम उसके बारे में थोड़ा थोड़ा जानते हैं, दूसरे मुद्दे पे आ जाते हैं। तो हॉट पोटैटोज, तो India is a country which is full of hot potatoes. अच्छा, ऑन क्लाउड नाइन मतलब very happy, very happy. For example तुम्हें आज पता चले कि तुम्हारा CUET के थ्रू बहुत जबरदस्त कोई कॉलेज मिल गया है, तो you will be on cloud nine. I am on cloud nine, I got to know that I have got my salary increased. तो ये क्या हो जाएगा, on cloud nine, very happy. In the nick of time means very fast, very fast. So the answer is going to be B. Next question, flog a dot dead horse का क्या मतलब है? फ्लॉग का मतलब होता है चाबुक मारना, है ना। फ्लॉग का मतलब क्या होता है? विप करना, चाकू मारना। तो चाकू, वो, सॉरी, चाबुक, चाबुक, चाबुक मारना। फ्लॉग अ डेड हॉर्स मतलब waste one energy and time, माना बड़े मरे को तुम क्या मारोगे, मरे को क्या मारोगे। आंसर इज ए। बाकी सारे तुम्हें कंफ्यूज करने के लिए दिए गए।
नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, पहले मैंने क्या किया था, पहले मैंने आपको मीनिंग दिया था और नीचे idiom दिए थे, है ना, उसको भरने के लिए। अब ये अलग तरह के क्वेश्चन है, इसमें सीधे idiom दिया है। इस तरह से क्वेश्चन बहुत ज्यादा आपके एग्जाम में आते हैं, है ना। तो सीधे idiom दिया है, उसका मीनिंग बताना है आपको। अब ये और आसान हो गए। होल्ड वन हॉर्स, अपना घोड़ा रोकोगे तो क्या करोगे भाई, वेट करने के लिए रोकोगे, भागने के लिए तो रोकोगे नहीं। मैं दिखा रहा हूं कि इन क्वेश्चंस को तुम बिना जाने भी कैसे कर सकते हो। मान लो ऐसे idiom आ गया, मीनिंग नहीं पता, तो कैसे करोगे भाई, घोड़ा रोकना है तो वेट ही तो करोगे, है ना। विन से कोई मतलब नहीं है और कोई मतलब नहीं है। B is the correct answer. Hold करने की बात कर रहा है, है ना, ऐसे भी लगा सकते हो। और ट्रोजन हॉर्स, ट्रोजन हॉर्स के नाम से कैप्सूल्स भी आते हैं, एक मार्केट में मेडिसिन आती है जो एनर्जी के लिए शायद होती है। तो ट्रोजन हॉर्स का मतलब होता है बिदका हुआ घोड़ा, ऐसा घोड़ा जो बहुत ही ताकतवर हो, पहले बड़ा सीधा हो, अब बहुत शातिर हो गया है, है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल जब तुम स्कूल में थे ना, बड़े सीधे थे, जब तुम कॉलेज में गए तुम्हारी रैगिंग हुई और सारी चीजें तुमने सही ना, तो अब तुम बहुत बड़े वाले हो गए, अब तुम हो गए ट्रोजन हॉर्स। मतलब इनिशियली इनॉक्वस, इनॉक्वस मतलब नॉट हार्मफुल, जो शुरू में तो बिल्कुल हार्मफुल नहीं था, पर बाद में लेटर मैलिशियस, बाद में डेंजरस हो गया। मैलिशियस मतलब bad, evil intentions, Trojan horse. Answer is C. बाकी सारे आपको कंफ्यूज करने के लिए दिए थे। Haul over the coals, haul over the coals का मतलब होता है किसी की टांग खींचना, किसी को क्रिटिसाइज करना या किसी को बहुत ज्यादा अपमानित करना, is criticise harshly. Haul over the coals कैसे याद रखोगे, इसमें सारे वर्ड नेगेटिव आ रहे हैं। कोल्स, हॉल, हॉल मतलब हल्ला मचाना, कोयलों पे हल्ला मचाना, किसी भी चीज को लेके क्रिटिसाइज करना, है ना। वेंडर से कोई मतलब नहीं है, एक्सट्रीम हार्ड वर्क, ये सब कंफ्यूज करने के लिए। D is the correct answer. Dutch act, देखो डच जहां भी वर्ड आता है ना, डच करेज, है ना, तो ये सारे नेगेटिव वर्ड्स होते हैं। डच से जो आते हैं ना, याद रखिए, डच अंग्रेजी में नेगेटिव सेंस देता है। तो जब तुमने कहा डच करेज, तो इसका मतलब होता है वो हिम्मत जो तुम्हें दारू पी के आती है। फॉर एग्जाम्पल तुम उससे बात नहीं कर पाते, तुम्हारी हिम्मत नहीं है उससे बात करने की। आज तुम्हारे फ्रेंड ने तुम्हारा सिलेक्शन हो गया बढ़िया कॉलेज में, तो तुमने आज मतलब कुछ ऐसा पार्टी वार्टी में घर पे भैया ने, किसी ने, बड़े ने कि चलो सही है लड़का अब कामयाब हो जाएगा जीवन में, इंडिया के टॉप टेन कॉलेज में से एक में इसका एडमिशन हो गया है, तो चलो यार तो एक आध बियर या वॉट एवर जो भी अच्छा किया। अब उसे हुआ क्या, उसे डच करेज आ गया पी के। उसने कहा आज तो जा रहा हूँ कॉलेज छोड़ के, इसको बता के जाऊंगा। और इसने फोन करके बोल दिया उसे जो कुछ उसे बोलना था, तो ये क्यों बोल दिया, डच करेज। और अगले दिन कांड हो गया। तो डच करेज क्या होता है, वो करेज जो आपको शराब पीकर मिलता है, basically that is called Dutch courage, the courage that you get when you get intoxicated, जब आप नशे में होते हैं।
Suicide is the correct answer. Dutch act क्या होता है? सुसाइड। मैंने कहा ना ये आपको कब मिलता है, ये, अ, डच का मतलब नेगेटिव से आता है, बाकी सारी आपको कंफ्यूज करने के लिए दिए हैं। सो आंसर इज सी। मैंने आपको दो idiom कराए यहाँ पे, एक डच एक्ट और एक डच करेज, ठीक है, जिसका मतलब होता है courage one gets when intoxicated, जब वो नशे में, खास तौर से शराब की वजह से। So answer is C. Question number 39, Dutch uncle, तो ये भी नेगेटिव होगा। एक ऐसे अंकल, तुमने इनसे पूछा कि अंकल एक बात बताइए कि मुझे पढ़ाई कैसे करनी चाहिए। पढ़ाई कैसे करनी चाहिए? अरे हमसे पूछो, हमारे ज़माने में कैसे पढ़ाई करते थे, लैंप, लैंप में हम लोग पढ़ाई करते थे, तुम्हारे पास लैपटॉप है, कंप्यूटर है, सारी इंफॉर्मेशन है, तब भी तुम पूछ रहे हो पढ़ाई कैसे करनी है। ये तुम्हें एडवाइस तो देंगे, पर बड़ी हार्श एडवाइस देंगे, दिल तोड़ के एडवाइस देंगे, कुछ भी पूछोगे उल्टा जवाब। C is the correct answer. Advice सही होगी पर कहने का तरीका अलग होगा। तो कैसे याद रखोगे? डच जहां आएगा नेगेटिव सेंस देता है। The doctor says that he may pull through. Pull का मतलब होता है खींचना, थ्रू मतलब खींच के बाहर निकल गए, है ना। पुल का मतलब क्या होता है? खींच के तुम बाहर निकल गए किसी से, मतलब सरवाइव कर गए, बहुत आसान है, है ना। तो doctor says that she may pull through, तो pull through is basically a survive कर जाना। बाकी सारे आपको कंफ्यूज करने के लिए दिए थे। Question number 41, call names, ये बहुत बढ़िया है। कहते हैं तुम नाम से मत बुलाओ किसी को, है ना, कौन से नाम से? गंदे नामों से, किसी को गाली गलौज देना, बहुत आसान है, ये मुझे एक ही बार में याद होगी। कॉल नेम्स का मतलब है किसी को तुमने गंदे नामों से बुलाया, उसे अब्यूज किया, गाली दी, तो A is the correct answer. The police made after the suspicious man but could not catch him. Made after का क्या मतलब है? भागना, किसी के पीछे चेस करना। मेड आफ्टर का मतलब है फॉलो करना, चेस करना। कैसे याद रखोगे? मेड आफ्टर, आफ्टर मतलब पीछे, A is the correct answer. बाकी सारे गलत हैं और कंफ्यूज करने के लिए दिए थे। A is the correct answer. Question number 43, question number 43 कहता है they had to, they had to pocket an insult. Pocket an insult का मतलब है कि इंसल्ट को जेब में रख लेना, है ना, जेब में रख लेना, पी जाना, खून का घूंट पी जाना, है ना। तो क्या मतलब होता है? बियर इंसल्ट, इंसल्ट को बर्दाश्त कर देना। When there was a power cut in the party, party चल रही है और भाई लाइट चली गई, किसी की ड्रिंक गिर गई, किसी का खाना गिर गया, तो ये क्या हो जाएगा? उसने इंसल्ट बियर करी। D is the correct answer.
I gave her my seat in the metro because she looked run down. Run down का मतलब क्या होता है? एकदम टायर्ड, है ना, बड़ी बुरी हालत में, या फिर इन बैड हेल्थ। तो it should be reduced in health. तुम्हें लगा ये बीमार लग रही है या घर से पिट के आई है, चलो मैं अपनी मेट्रो की सीट इसको दे देता हूँ, तुम एक अच्छे इंसान निकले। आंसर इज बी। बाकी सब तुम्हें कंफ्यूज करने के लिए दिया है। परप्लेक्स का मतलब क्या होता है? कंफ्यूज्ड। रन, अच्छा रन डाउन का मतलब ना एक और भी होता है, रन डाउन का एक और मीनिंग भी होता है, मीन्स खराब हो जाना, तो स्टॉप वर्किंग। जैसे तुम कह सकते हो my car has run down, खराब हो गई है। When it was his turn to perform on the stage, he was beside himself. जब उसका नंबर आया स्टेज पे परफॉर्म करने का तो क्या था हो गया, वो नर्वस हो गया। बिसाइड हिमसेल्फ का मतलब है अपने बराबर में ही खड़ा था, मतलब कोई और भी, जैसे मूवीज में दिखाते थे ना, तुम्हारी अंतरात्मा बाहर आ गई निकल के तुमसे कह रही कैसे कर पाएगा, तू करेगा, तेरे बस की है, तू आज तक कभी स्टेज पे चढ़ा है। तो ये क्या होता है, बिसाइड हिमसेल्फ, अपने ही बराबर में आ गया था, वो नर्वस हो गया था। B is the correct answer. बाकी सारे आपको कंफ्यूज करने के लिए दिए गए। इलेटेड का मतलब होता है वेरी हैप्पी, एकदम फूले नहीं समाना, बहुत ही ज्यादा खुश हो जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, इसकी जब डीपीपी मिलेगी ना आपको तो और भी क्वेश्चंस हैं उसमें, और ये वाले क्वेश्चंस भी हैं कई सारे, तो आपको एक बार बढ़िया रिवीजन हो जाएगा। The political leader was able to bring his views home, bring his views home, किसी चीज को घर पे लेके आना मतलब उसको समझाना दूसरे को। So the political leader was unable to bring his views home का मतलब है explain his views. Political leader अपने व्यूज एक्सप्लेन ही नहीं कर पाया लोगों के सामने, ठीक है। तो बाकी सारे कंफ्यूज करने के लिए आंसर इज बी। फ्लैटर का मतलब होता है चापलूसी करना, boot licking. Question number 47, look out, there is a rabbit in the middle of the road. जैसे मैं कहूं look out there is a dig, देख के चलो आगे गड्ढा है, तो बी केयरफुल, वॉच आउट, कहते ना ये वॉच आउट, लुक आउट, दोनों का मतलब क्या है, ध्यान से चलना, be careful. A is the correct answer. Look sharp, look sharp का क्या मतलब होता है? लुक शार्प, जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो। तुम ये छोटे छोटे वर्ड हैं यार, तुम जब कहते हो ना हरी अप, तो हरी अप की जगह कह सकते हो look sharp, lest you miss the train, कहीं ऐसा ना हो कि तुम ट्रेन मिस कर दो। तो start using look sharp, do not use, ये आसान तरीके हैं याद करने के, सुनने में ही बढ़िया लगेगा। अगर तुम उससे कहो कम ऑन लुक शार्प, मैं लुक शार्प, मैं तो शार्प दिखती हूँ, इसीलिए तो इसीलिए तो मैं तो मैं तेरे साथ घूमना नहीं चाहता हूँ। साफ बोलो उसको, लुक शार्प का मतलब होता है बेटा क्या कि जल्दी करना, जल्दी मचाना, है ना। तो उसको बोलो कि भाई क्लास देखे NCERT Wallah पे आए तभी तो कुछ अच्छा लगेगा, नहीं तो ऐसे अच्छा लगेगा कहीं भी करा देगी तुम्हारी बेइज्जती। The children quickly took to their new nanny. Took to का मतलब हो जाता है किसी के साथ कंफर्टेबल हो जाना, किसी को पसंद करने लगना। जैसे तुम कहो you know I talk to you twice, सिर्फ मैंने तुमसे सिर्फ दो बारी बात कही है, and I have started, I have started you know take, I have started taken to you, मतलब टेकन टू यू का क्या मतलब है uh, कि उसको पसंद करना शुरू कर देना। Became fond of, took to का मतलब क्या है, fond of, take, take to मतलब become fond of. C is the correct answer. Next, they kicked off the ceremony by lighting off lamp. Kicked off का मतलब क्या होता है, स्टार्ट करना, बिगिन करना, है ना, स्टार्ट करना किसी चीज को, बहुत आसान है। So began, answer is B. तो भाई ये थे आज के पचास क्वेश्चन जिसमें मैंने आपको भर भर के खूब सारी वोकैब मिली है। अगर आप वर्ड देखेंगे ना तो पचास से बहुत ज़्यादा, साठ सत्तर वर्ड आपको बहुत आसानी से मिले हैं। IDIOM phrases भी मैंने आपको बहुत सारे कराए हैं और कुछ phrasal verbs भी इसमें हुए हैं, जैसे टुक टू, है ना, पुल थ्रू और भी बहुत सारे। तो ये मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये क्लास कैसे लगी। हमारे पास टाइम कम है तो मैं कोशिश कर रहा हूँ जितना ज़्यादा मैं आपको करा सकूँ, और ज़्यादा का मतलब है वो जो हजम भी हो जाए। तो अभी तक मेरी बहुत सारी क्लासेस CUET में हो चुकी हैं, पाँच छः क्लास हो चुकी हैं। तो भाई मेरे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि आप इन सारी क्लासेस को डिटेल में देखें, इनके नोट्स बनाएं और स्कोर करें बढ़िया एग्जाम में। तो मिलता हूं आपसे अगली क्लास में, इसकी डीपीपी जरूर लगा देना। लव यू ऑल, जय हिंद, जय भारत।